आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले एक अपील। कोविड मरीजों की संख्या फिर से बढ़ रही है, इसीलिए सभी श्रोताओं से अपील है कि कोई भी कोताही न बरतें, सभी सुरक्षा उपायों का पालन करें और 45 वर्ष से ऊपर के सभी लोग बेहिचक टीका लगवाएं। सुरक्षित रहें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क पहनें, दो गज की दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी बनाए रखें और हाथ और मुंह साफ रखें। और अब समाचार सुनिए। पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि देश में कोविड 19 से मृत्यु दर में कमी आई है। मुख्यमंत्री ने कहा, कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए जनता कर्फ्यू आवश्यक। प्रदेश में रामनवमी का पर्व धार्मिक श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया गया। और आईपीएल में आज के पहले मुकाबले में सनराइजर्स ने पंजाब किंग्स को हराया। दूसरे मैच में चेन्नई और कोलकाता होंगे आमने सामने। और अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि इस समय देश में कोविड 19 से मृत्यु दर में कमी आई है और वर्तमान में ये एक दशमलव एक सात प्रतिशत है। स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने नईदिल्ली में मीडिया से बातचीत में कहा कि केंद्र और राज्य सरकारें महामारी से निपटने के लिए हर संभव प्रयास कर रही हैं। उन्होंने कहा कि देश में 146 जिले ऐसे हैं जहां कोविड संक्रमण दर 15 प्रतिशत से अधिक है, जो चिंताजनक है। सरकार इन जिलों में स्थिति को नियंत्रित करने पर ध्यान केंद्रित कर रही है। स्वास्थ्य सचिव ने कहा कि पांच राज्यों में संक्रमण के सक्रिय मामलों की संख्या एक लाख से ज्यादा है। ये राज्य हैं महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, छत्तीसगढ़ और केरल। श्री भूषण ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकारें ऑक्सीजन, बेड और दवाइयों सहित स्वास्थ्य सुविधाओं को मजबूत करने के लिए मिलकर काम कर रही हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश की जनता 30 अप्रैल तक अपने अपने गांव, गली, मोहल्ले में जनता कर्फ्यू के माध्यम से ऐसे आत्मानुशासन का परिचय दे कि वो एक उदाहरण और मिसाल बन सके। मुख्यमंत्री श्री चौहान बुदनी विधानसभा क्षेत्र के निवासियों से ऑडियो ब्रिज के माध्यम से संवाद कर रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रदेश में फैल रहे कोरोना संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए अपनी गतिविधियों को सीमित करना आवश्यक है। जनता कर्फ्यू इसका प्रभावी उपाय है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति मेरा गांव कोरोना मुक्त गांव, मेरा मोहल्ला कोरोना मुक्त मोहल्ला और मेरी गली कोरोना मुक्त गली का संकल्प ले और इसका पालन करे। दूसरी ओर प्रदेश में कोरोना संक्रमण की श्रृंखला को तोड़ने के लिए कोरोना कर्फ्यू को 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया गया है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने राज्यों से कहा है कि वे और कोई विकल्प शेष नहीं रहने की स्थिति में अंतिम उपाय के रूप में ही लॉकडाउन पर विचार करें। कल शाम राष्ट्र को संबोधित करते हुए श्री मोदी ने कहा कि देश को संकल्प, साहस और तैयारी के साथ कोरोना की दूसरी लहर को पार करना होगा।
उन्होंने कहा कि कोविड स्थिति पर हमें आर्थिक स्वास्थ्य के साथ साथ देशवासियों के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना होगा। ऑक्सीजन की बढ़ती मांग पर प्रधानमंत्री ने कहा कि राज्यों में नए ऑक्सीजन संयंत्र लगाए जाएंगे और जल्दी ही एक लाख नए ऑक्सीजन सिलेंडर की आपूर्ति की जाएगी। प्रधानमंत्री ने राज्य सरकारों से कहा कि वे श्रमिकों से आग्रह करें कि वे जहां हैं वहीं पर रहें। केंद्र सरकार ने कोरोना मरीजों को किफायती चिकित्सा सुविधा देने के लिए रेमडेसिविर इंजेक्शन पर आयात शुल्क समाप्त कर दिया है। इस कदम से दवा की आपूर्ति बढ़ेगी, कीमत घटेगी और मरीजों को फायदा होगा। वित्त मंत्रालय की अधिसूचना में कहा गया है कि रेमडेसिविर की मुख्य सामग्रियों, इंजेक्शन और उसे बनाने में इस्तेमाल होने वाले विशेष तत्वों पर आयात शुल्क हटा दिया गया है। मंत्रालय ने कहा कि ये आदेश इस वर्ष इकतीस अक्टूबर तक जारी रहेगा। समाचारों में अब वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
एक बार फिर आप सभी का समाचारों में स्वागत है। रामनवमी का पर्व आज देश भर में धार्मिक श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया गया। पौराणिक मान्यता के अनुसार ये पर्व भगवान विष्णु के सातवें अवतार भगवान राम के प्राकट्य की खुशी में मनाया जाता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने देशवासियों को रामनवमी के अवसर पर बधाइयां दी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी प्रदेशवासियों को शुभकामनाएं दी हैं। दूसरी तरफ आज नवमी की तिथि के साथ ही शक्ति की आराधना का पर्व नवरात्रि भी देवी सिद्धिदात्री की पूजा अर्चना के साथ संपन्न हो गया। राजधानी भोपाल के समीप सलकनपुर देवी मंदिर, सतना में मैहर के मां शारदा देवी मंदिर, देवास में तुलजा भवानी मंदिर और दतिया और आगर मालवा के नलखेड़ा में मां बगलामुखी मंदिर सहित उज्जैन के हरसिद्धि देवी मंदिर में आकर्षक साज सज्जा की गई थी। हालांकि सभी देवी मंदिरों में केवल पुजारियों ने ही पूजा अर्चना की और भंडारों और कन्याभोज के आयोजन भी रद्द किए गए। इसी तरह श्री रामनवमी के अवसर पर प्रदेश के कई अंचलों में निकाले जाने वाले ज्वारे विसर्जन और श्री राम शोभा यात्रा के आयोजन भी आज रद्द किए गए थे। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के अंतर्गत स्वास्थ्य कर्मियों की बीमा योजना को एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज ने कोविड महामारी के दौरान अपनी जान गंवा चुके कोरोना योद्धाओं के आश्रितों को पूरी सुरक्षा प्रदान की है। भारत बायोटेक और आईसीएमआर ने आज कोवैक्सीन के तीसरे चरण के परीक्षणों के अंतरिम परिणामों की घोषणा की। परिणाम के अनुसार कोवैक्सीन के अठहत्तर प्रतिशत के नैदानिक प्रभावकारिता की सूचना दी गई है। इसमें कहा गया है कि कोविड नाइन्टीन के भीषण रूप में बीमारी से लड़ने के लिए टीके की प्रभावकारिता शत प्रतिशत थी। एक बयान में कंपनी ने कहा है कि दूसरे अंतरिम परिणामों से पता चला है कि भारत की पहली वैक्सीन ने गंभीर संक्रमण के खिलाफ मजबूत प्रभावकारिता दिखाई है। इसमें कहा गया है कि हाल ही में संक्रमण में वृद्धि के कारण जो मामले दर्ज किए गए उनके आकलन के अनुसार हल्के, मध्यम और गंभीर संक्रमण के खिलाफ टीके की प्रभावकारिता अठहत्तर प्रतिशत है।
आईपीएल क्रिकेट में आज के पहले मुकाबले में सनराइजर्स ने पंजाब किंग्स को जॉनी बेयरस्टो के शानदार अर्धशतक की मदद से नौ विकेट से हरा दिया है। मैच की शुरुआत में पंजाब किंग्स ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए उन्नीस दशमलव चार ओवर की गेंदबाजी के खिलाफ केवल 120 रन बनाए। वहीं सनराइजर्स की तरफ से खलील अहमद ने तीन और अभिषेक शर्मा ने दो विकेट हासिल किए। मिला हुआ लक्ष्य 121 रन सनराइजर्स हैदराबाद ने महज अठारह दशमलव चार ओवर की गेंदबाजी में हासिल किया। आईपीएल के आज के दूसरे मुकाबले में ठीक साढ़े सात बजे से चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच मैच खेला जाएगा मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षेप में। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि इस समय देश में एक जिले ऐसे हैं जहां कोविड संक्रमण दर पंद्रह प्रतिशत से अधिक है, जो चिंताजनक है। सरकार इन जिलों में स्थिति को नियंत्रित करने पर ध्यान केंद्रित कर रही है। भारत बायोटेक और आईसीएमआर ने आज कोवैक्सीन के तीसरे चरण के परीक्षणों के अंतरिम परिणामों की घोषणा की। इसमें कहा गया है कि टीके की प्रभावकारिता शत प्रतिशत थी। H L L life care limited करीब पचास हजार मीट्रिक टन आयातित मेडिकल ऑक्सीजन खरीदेगी, जिसका वितरण देश में केंद्रों और राज्य सरकारों के विभिन्न अस्पतालों में किया जाएगा। पश्चिम बंगाल में कल छठे चरण का मतदान होगा। राज्य की दो सौ चौरानवे विधानसभा सीटों में से 180 सीटों पर मतदान पहले ही संपन्न हो चुका है। इस चरण के तैंतालीस विधानसभा क्षेत्रों में मतदान के लिए दस हजार आठ सौ संतानवे केंद्र बनाए गए हैं। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि देश में कोविड 19 से मृत्यु दर में कमी आई है। मुख्यमंत्री ने कहा, कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए जनता कर्फ्यू आवश्यक। प्रदेश में रामनवमी का पर्व श्रद्धा और उल्लास के साथ मनाया गया। और आईपीएल में आज के पहले मुकाबले में सनराइजर्स ने पंजाब किंग्स को हराया। दूसरे मैच में चेन्नई और कोलकाता होंगे आमने सामने। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।